तो और दोस्तों कैसे हो आप लोग? मैं आप सभी को welcome करता हूँ आपके favourite YouTube channel JR tutorials में, और मैं हूँ गौरव मुंद्रा, जो आपको क्या पढ़ाता है एसपी, ओसीएम एंड इकोनॉमिक्स, है ना दोस्तों। आज हम करने वाले हैं इकोनॉमिक्स लेसन नंबर फोर का पहला लेक्चर का शुरुआत। ये लेसन नंबर फोर चल रहा है दोस्तों। बच्चा कह रहा है सर आप लेसन नंबर थ्री में नहीं, आपने डाला नहीं क्या? अरे क्या बात कर रहे हो यार, लेसन नंबर थर्ड हमारे राहुल सर ने पढ़ा है, वो भी न्यूमेरिकल्स था यार, इसके लिए आपको और अच्छे से समझ जाए न्यूमेरिकल्स मार्क्स स्कोर करने का है कि नहीं, है ना। तो वो राहुल सर ने डाला है, चैनल पे मिलेगा यार, जाके चेकआउट करो। आपको पहले लेसन नंबर थर्ड कंप्लीट करना है, उसके बाद ये स्टार्ट करना है, ठीक है। हाँ, अगर कोई ऐसा बच्चा है जिसको न्यूमेरिकल से थोड़ा सा डर लगता है तो उसको मेक श्योर ज़्यादा प्रैक्टिस करे। वैसे इतने मार्क्स का आता नहीं है इकोनॉमिक्स में, लेकिन आपको एक से दो क्वेश्चन देखने को श्योर मिलेगा, और कभी कभार उसको भी ऑप्शन में डालते, और वो बहुत सिंपल है दोस्तों। मैं उसमें आप अगर पूरा सही करके आओगे ना फोर टू फोर मिलेगा, लेकिन आपको थियरी में ना यार आधा मार्क्स से एक मार्क कम मिलता है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा आपको न्यूमेरिकल्स में ज़्यादा मेहनत करनी है, क्योंकि वो हाथ के मार्क्स से फ्री है, बहुत ईजी है, स्कोर करो, डरो मत, ठीक है। बाकी अगर कोई बच्चा हमारे चैनल पे पहली बार है तो मैं उसको बता दूं यार, हम एजुकेशन रिलेटेड वीडियोस प्रोवाइड करते हैं। आप जो भी क्लास में हो, आप ये क्लास में नहीं हो, आप इलेवंथ क्लास के नहीं हो, आप इकोनॉमिक्स में इंटरेस्टेड नहीं हो, कोई बात नहीं, पूरा चैनल आपके लिए चेकआउट कीजिए, सारे वीडियोस जो भी आप रिलेटेड टॉपिक आपको पढ़ना होगा आपको मिल जाएगा। और अगर नहीं मिले तो समझ जाना कि यार बस सर डालने वाले, ठीक है। बाकी कमेंट सेक्शन आपके लिए बनाया गया है, जो भी डाउट है, जो भी आप सजेस्ट करना चाहते हो टॉपिक, कमेंट करो ना यार, उस पर हम फिर वीडियोस आपको प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों आज हम क्या करने वाले हैं, चार मंत्र याद है ना, मैं हर बार भूल जाता हूँ, चलो याद दिलाओ। लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है, फॉलो करना है। फॉलो किसे सर? फॉलो करना है यार, ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, ठीक है, आप यहाँ पे जाके फॉलो कर सकते हो। और बाकी हमारे फैकल्टी टीचर्स को जो आपके लिए दिन रात मेहनत करते हैं। चलिए दोस्तों अब हम सब कुछ साइड में रखते हैं, पूरा फोकस सबका मेरे पे और मेरे कंसेप्ट पे, ठीक है। चलिए जो भी अपने परपेचुअल सेक्शन से बात कर रहा है उसको बोलना, हम बाद में बात करते हैं, फिलहाल मैं सर का लेक्चर देख रहा हूँ, ठीक है। चलो पूरा फोकस यहाँ पे। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले लेसन नंबर फोर, पहला चैप्टर, इसका मतलब पहला लेक्चर है, तो टेंशन मत लो। बाकी मैं ये बताना चाहूंगा आपको ये लेसन से ना ऐसा कुछ खास आउट ऑफ द बॉक्स वाला नॉलेज तो मैं नहीं दे पाऊंगा, क्योंकि दोस्तों ये एक फैक्चुअल लेसन है, यहाँ पे फैक्ट्स लिखे गए हैं, हम इसको चेंज नहीं कर सकते, हमें इसको फॉलो करना है और उसे समझना है, ठीक है। हाँ, बाकी बाहर के कंसेप्ट की बात रहेगी तो वो तो मैं आपको बताने वाला हूँ, उसकी टेंशन मत लो, कुछ ऐसे वर्ड्स मिलेंगे हमें, हम उसको समझेंगे, लेकिन ये जो है ना ये लिखा गया, हम इसे चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें फिर। लेसन का नाम क्या है, आओ पढ़ते हैं। Economy of Maharashtra. यार आप महाराष्ट्र में रहते हो, आप महाराष्ट्र का बोर्ड के स्टूडेंट हो, महाराष्ट्र बोर्ड के स्टूडेंट हो आप, तो उनको आप जो हो आपको महाराष्ट्र के इकोनॉमी के बारे में एक आइडिया होना चाहिए, है ना, होना चाहिए कि नहीं? बिल्कुल होना चाहिए। इसलिए दोस्तों ये लेसन को आपके सिलेबस में लाया गया है। यहाँ पे हम महाराष्ट्र के इकोनॉमी के बारे में स्टडी करेंगे। अच्छा कह रहे सर कैसी इकोनॉमी? अरे याद करो ना, माइक्रो इकोनॉमिक्स, मैक्रो इकोनॉमिक्स। अब महाराष्ट्र का हम पूरा इकोनॉमिक्स के बारे में स्टडी कर रहे हैं, तो ये किस में आएगा सर? ये तो मैक्रो इकोनॉमिक्स में आएगा। वेरी गुड। तो हम इकोनॉमी मतलब महाराष्ट्र का इतना डेवलपमेंट कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है, क्या रीजंस है, क्या रीजंस आज हम इस चैप्टर में जानने वाले हैं। बहुत ही आ, मतलब आसान सा चैप्टर तो नहीं है, इसमें आपको कुछ चीज़ों को याद रखनी पड़ेगी, ठीक है। लेकिन मैंने आपको थोड़ा सा इजी वे में करके दिया है इसे सेटअप, आप देख सकते हो यहाँ पे इजी वे में थोड़ा सा लिख के दिया है।
आप ट्राई करना कि इसका स्क्रीनशॉट ले लो, या आप भी अपने एग्जाम में कुछ ऐसे ही आंसर्स को प्रेजेंट करके आओ तो आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे, टेंशन मत लो, ठीक है। स्टार्ट करें, पूरा फोकस यहाँ पे। डिवीजन ऑफ महाराष्ट्र। देखो यार दोस्तों, महाराष्ट्र जो है ना सिर्फ एक महाराष्ट्र नहीं, महाराष्ट्र में बहुत सुंदर सुंदर पार्ट्स बने गए हैं जिसको डिवाइड कर रखा है। और एज पर 2017-18, मतलब कितने साल पहले देख लो, महाराष्ट्र में दोस्तों 36 डिस्ट्रिक्ट्स हैं और वो भी डिस्ट्रिक्ट्स जो है ना छः इसमें डिवाइड किए गए, जिसमें पहला है दोस्तों मुंबई, पुणे, नासिक, औरंगाबाद, अमरावती, नागपुर। कोई बात नहीं, याद नहीं होएगा कोई बात नहीं, नाम भूल गए कोई बात नहीं, एग्जाम में नहीं आने वाला, ये मैं आपको सिर्फ बताना चाह रहा हूँ, ठीक है। चलिए सीधा चलते हैं आगे। Features of economy of Maharashtra. Maharashtra के बारे में कुछ पहले जानते हैं यार, ये महाराष्ट्र इतना वेल नोन क्यों है, लोग इतनी बात क्यों कर, इतनी बातचीत क्यों करते हैं इसकी, आओ जानते हैं हमारा महाराष्ट्र के बारे में। ये क्वेश्चन जो है दोस्तों, write the features of economy of Maharashtra, अ, मुझे लगता नहीं एग्जाम में आएगा, लेकिन अगर तुम्हारे कॉलेज वालों ने डाल दिया तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी और इसमें आप कुछ अपने मन से लिख भी नहीं पाओगे। मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा, ये जो पांच है ना ये एकदम ईजी है, ये तो आपको याद कर ही लेना है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं features of economy of Maharashtra, जिसमें पहला है दोस्तों second largest populated state in country. कितना है पॉपुलेशन? 11.24 करोड़ एज पर 2011 सेंसस। जैसे दोस्तों आपको ना सेंसस बारे में काफी बार मतलब रिपीट देखते हुए मिलेगा, और ये हर 10 साल बाद ना एक सर्वे होता है। सर्वे आप चेक करते हैं, अच्छा आप कितने कमाते हो, आप कितने लोग रहते हो, आपके घर में पूछने आते हैं कि नहीं, कुछ आंटी लोग आते हैं, कुछ अंकल लोग आते हैं, कुछ ऑफिसर्स, वो गवर्नमेंट वाले लोग होते हैं, वो सर्वे लेने आते हैं, ठीक है। तो उसको कहते हैं सेंसस। ये हर 10 साल में होता है। एकदम क्लियर, ठीक है सर, समझते हैं। देखिए पहला है दोस्तों second largest populated state in country. आपको भी पता है हमारी नेशंस में कितना, हमारा जो नेशन है कितना बड़ा है और कितने सारे लोग हैं हमारे नेशन में। तो जो सेकंड स्टेट है ना, सेकंड लार्जेस्ट स्टेट है पॉपुलेशन के बाद में अगर बात करें तो, मतलब हमारे देश, हमारे महाराष्ट्र में कितने सारे लोग हैं ना, महाराष्ट्र वाले लोग। आज हम हमारे महाराष्ट्र की बात कर रहे हैं तो जो भी प्राउड महाराष्ट्रन है उसको तो यार पूरा लेसन एकदम टॉप करना है, ठीक है। चलिए third largest state in country in geographical area कितना है? 3.08 लाख स्क्वायर किलोमीटर। मतलब यहाँ पे महाराष्ट्र की ना दोस्तों, मतलब जित-, कितना बड़ा है महाराष्ट्र, कितना बड़ा है उसके बारे में बात करें तो हमारे नेशन में अगर कंपेयर करें स्टेट्स के इसमें कंपटीशन में, तो महाराष्ट्र ना थर्ड सबसे बड़ा है, ठीक है सर। आगे चलते हैं सर, ठीक है। चलिए most urbanise state 45.20% of its population living in towns and cities. क्या बात है, मोस्ट अर्बनाइज्ड स्टेट है। यहाँ पे दोस्तों 45% के आसपास लोग जो है ना कहाँ रहते हैं? टाउन्स में रहते हैं, सिटीज में रहते हैं। महाराष्ट्र मतलब इतना डेवलप्ड है सर, मतलब बच्चों कि हमारे यहाँ पे विलेजेस में 55% लोग रहते हैं, लेकिन बाकी जो 45% है ना वो सिटीज में रहते हैं, टाउन्स में रहते हैं, एक अच्छा लाइफस्टाइल वो लोग जी रहे। और ये एक मोस्ट अर्बनाइज्ड स्टेट है, मतलब सोच रहे हो अभी हमारा महाराष्ट्र कितना डेवलप्ड है, ये उसकी बात कर रहा है। फिर यहाँ पे दोस्तों सेक्स रेशियो कितना है, मतलब 2011 के सेंसस के हिसाब से वॉज 929 फीमेल्स पर 1000 मेल। सर इसका मतलब नहीं समझा। इसका मतलब ये दोस्तों, अगर हमारे महाराष्ट्र में 929 कौन है, वुमेन है, तो वो नाइनटीन नाइन ट्वेंटी नाइन वुमेन्स के लिए 1000 मेन है, ऐसा।
मतलब एक लड़की है तो उसके लिए एक लड़का है। ऐसे 929 सॉरी 929 लड़की है तो 1000 मैन है, बाकी के जो बचे वो घर पे जाओ, ऐसा, ठीक है। चलिए उसके बाद स्टेट की लिटरेसी रेट, मतलब हमारे महाराष्ट्र में लोग कितने पढ़े लिखे उसकी एक रेट होती है, एक परसेंटेज है। कितना परसेंटेज है? 82.3% एज पर 2011 सेंसस। मतलब बात की जाए महाराष्ट्र में पढ़े लिखे लोगों की तो 82% अप्रॉक्स है। तो अच्छी बात है यार, बहुत जल्द आप लोग ऐसे पढ़ाई करो, अपने मॉम डैड अगर वो कम लिखे गए पढ़ अच्छे से नहीं आता पढ़ाई में, थोड़े से वीक है तो उनको भी सिखाओ, है ना। तो ऐसे हमारे महाराष्ट्र का लिटरेसी रेट भी बढ़ेगा, स्टेट लिटरेसी रेट। तो ये था दोस्तों कुछ पांच फीचर्स, और भी है भाई, और ये पांच मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप इसको याद रख लो। बाई चांस एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगा features of economy of Maharashtra, तो आपको ये start five to five points एकदम अच्छे से लिखने हैं, 4 मार्क्स का आएगा। आपने ये पांच सिंपलेस्ट वे में सेम लिखना है यार, लिख देना ना, ये आपने लिख दिया तो आपको 4 पूरे मिल जाएंगे। बाकी इसमें और भी पॉइंट्स है, आप उसको कवर करते हैं, है ना दोस्तों। तो ये देखिए इकोनॉमिक सर्वे ऑफ 2016 और 17, मतलब 16-17 में कुछ ऐसा सर्वे हुआ था, आओ समझते क्या हुआ था। State had highest growth of GSDP, gross state domestic product, मतलब कि दोस्तों जब 2016 और 17 में ऐसा एक सर्वे लिया गया था, पूछा गया था, तब उस टाइम पता चला कि महाराष्ट्र में ना डोमेस्टिक प्रोडक्ट बहुत अच्छा से बिकते थे। मतलब इसका मतलब ये होता है कि आप जो महाराष्ट्र के लोग हैं ना, वो पता क्या करते, लोकल मार्केट्स के पास जाते और वहां से प्रोडक्ट लेते। इसका मतलब ये इकोनॉमिक सर्वे पे हाईएस्ट ग्रोथ, मतलब कि हमारे जो महाराष्ट्र वाले लोग हैं ना, सोलह, 2016 और 2017 में ये लोकल मार्केट्स के पास ज्यादा जाते थे इंस्टेड ऑफ ग्लोबलाइजेशन। बाहर के लोगों से या महाराष्ट्र के बाहर के लोगों से नहीं खरीदते थे ज्यादा, महाराष्ट्र के लोग अपने आप में ही बाई एंड सेल करते थे ज्यादातर, ऐसा बताया गया है। अब हम इसको चेंज नहीं कर सकते दोस्तों, है ना, 2016-17 की बात है तो आप इसको 18-19 या 21-22 नहीं कर सकते। जो फैक्ट है वो फैक्ट है, हम उसको बदल नहीं सकते। तो इसमें थोड़ा सा आपको थोड़ा याद करना पड़ेगा। स्टेट इकोनॉमी इज कैरेक्टराइज्ड, ये भी बहुत आसान सा पॉइंट है, देखो 4 पॉइंट है, लेकिन मैं आपको चाहूंगा आप अगर ये एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए तो आपको ये वाला पॉइंट लिखना है, टीचर जो एकदम इंप्रेस हो जाएगी। क्या है चलिए समझते हैं, अरे बहुत आसान है। अच्छा ये पॉइंट यहाँ पे हमने मिस करा, and state per capita income, मतलब कि अगर हम नेशनल इनकम निकालते हैं ना तो महाराष्ट्र का नंबर एकदम ऊपर आता है। ये पॉइंट ये कहना चाहता है। दिक्कत आई नहीं ना? बोल रहे सर क्या आसान सा, बस सर हमें इसमें याद करना पड़ेगा ना। बिल्कुल आपको इसमें ना दोस्तों याद करना पड़ेगा। कैसे याद करोगे? लिख कर आपको बोलते बोलते जोर जोर से बोलते बोलते रीड करना है और लिखना है, एकदम राइटिंग प्रैक्टिस और फास्ट लिखना है, अच्छी हैंडराइटिंग में लिखना है। हैंडराइटिंग प्रैक्टिस भी होगी, हाँ साथ में आप लर्न भी कर लोगे, है ना। चलिए क्या है दोस्तों, एक महाराष्ट्र के बारे में जानते हैं, यहाँ पे क्या क्या अवेलेबल है। यहाँ पे दोस्तों अबंडेंट नेचुरल रिसोर्स है, इसका मतलब दोस्तों यहाँ पे महाराष्ट्र में बहुत सारा नेचुरल रिसोर्सेज है।
ठीक है, बहुत अच्छी बात है। स्किल्ड मैन पावर, मतलब यहाँ के जो लोग हैं ना एकदम कलाकार लोग हैं यार, कुछ भी कर सकते हैं, स्किल है, क्रिएटिव है, आप ये पॉइंट भी लिख सकते हो। उसके बाद दोस्तों टेक्नोलॉजी एडवांस <coughs> टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट, इसका मतलब ये दोस्तों आपको भी पता ना यार, महाराष्ट्र में टेक्नोलॉजी जो है बहुत अच्छी है बाकी स्टेट से कंपेयर करें तो। बस ये यहाँ पे ये पॉइंट कहना चाहते हैं। देखो आसान है ना यार। उसके बाद दोस्तों इंफ्रास्ट्रक्चर, महाराष्ट्र का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा है, आपको भी पता है महाराष्ट्र मतलब यहाँ पे स्काई स्क्रैपर्स यानी कि जो बड़ी बड़ी बिल्डिंगें हैं, बड़े बड़े फैक्ट्रीज है, कितनी बड़े, क्या महाराष्ट्र में लोग आपको पता है दूर दूर से लोग महाराष्ट्र में आते हैं, माइग्रेट होते हैं, कोई राजस्थान से आ रहा है, कोई दिल्ली से आ रहा है, काफी लोग आ रहे हैं, कहाँ पे भी जा रहे हैं। महाराष्ट्र में इतना बड़ा है यार, मतलब मुंबई हो गया, कितने भी जगह हो जाए, तो क्यों होता है ऐसा, क्यों होता है, रीजन क्या है? तो ये रीजन है यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर, यहाँ की डेवलपमेंट, यहाँ की लाइफस्टाइल, यहाँ के लोग, यहाँ के लिटरेसी रेट, यहाँ पे कितना मतलब पॉपुलेशन है, सब एक साथ मिलकर रहते हैं, ये चैप्टर आपको वो बताना चाह रहा है। उसके बाद दोस्तों देखिए most favoured destinations for creativity, skill development, infrastructure ऊपर है, इन्वेस्टमेंट एंड टूरिज्म। अब आपको भी पता है हमारा महाराष्ट्र का टूरिज्म किस लेवल पे है, है ना, ये तो बताने की जरूरत ही नहीं, आप तो महाराष्ट्र के बच्चे हो, आपको तो पता ही होगा महाराष्ट्र का टूरिज्म, लोग कहाँ कहाँ से आते हैं महाराष्ट्र में घूमने को। तो ये क्या है, ये हमारे फायदे की बात है ना यार, हम महाराष्ट्र में लोग रहते हैं। उसके बाद दोस्तों देखिए इन्वेस्टमेंट, आपको भी पता है महाराष्ट्र एक बहुत बड़ा सा एरिया है, आपको भी पता है ना महाराष्ट्र हमारा इतना बड़ा है। तो दोस्तों लोग जो क्या करते हैं पता है क्या, जो बाहर के लोग हैं ना यहाँ पे महाराष्ट्र में आते हैं और ऐसे लैंड खरीद के चले जाते हैं। उनको पता है महाराष्ट्र इतना डेवलप हो रहा है, ये लैंड आज की जो इसकी वैल्यू दस लाख रुपए, कितने साल बाद जाके पचास लाख के भी हो जाएगी। क्यों हो जाएगी, सोचा है क्या? बिल्कुल सर, महाराष्ट्र है ही ऐसा, यहाँ पे डेवलपमेंट हमेशा होती रहती है, इसके लिए तो ये एक मोस्ट फेवर्ड डेस्टिनेशन है। क्या है दोस्तों, यहाँ पे स्किल डेवलपमेंट मतलब अच्छा खासा टेक्नोलॉजी है, अच्छा खासा डेवलपमेंट, अच्छा खासा लाइफस्टाइल है, लोग माइग्रेट होके यहाँ पे आते हैं महाराष्ट्र में सो that वो उनका करियर बना सके। तो कुछ ये थे बेसिक फीचर ऑफ महाराष्ट्र, ठीक है। आठ पॉइंट्स है। आ, मैं एक्सपेक्ट नहीं करता कि ये क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए, और अगर बाई चांस आ गया ना तो पहले तो तुम्हें नाचना है। देखो दोस्तों क्यों नाचना है, यहाँ पे ना मार्क्स कटने के कोई भी संदेह नहीं। तुम्हारा अगर तुमने दोस्तों एट पॉइंट का आंसर है ना, आपने सिक्स टू सेवन पॉइंट्स भी लिखे और सेम टू सेम प्रेजेंट करके आ गए, टीचर आपका मार्क्स काटेगा कहाँ से? हाँ, वो तब काट सकता है जब यहाँ पे एट पॉइंट्स है ना, आपने सेवन ही लिखा। अब टीचर को मार्क्स काटना है ना तो आपके ऐसे मार्क्स काटेगा फिर। लेकिन ये हाथ के मार्क्स है, ये आपको मेरे साथ याद करना है, मैं जैसे जैसे बोल रहा हूँ ना आपको तभी रीड करके लेना है। ये कंसेप्ट बेस्ड गेम नहीं है। देखा इसमें क्या कंसेप्ट है दोस्तों, ये कंसेप्ट नहीं है, ये एक फैक्ट्स, हम इसको चेंज नहीं कर सकते। ये जैसा कह रहा है हमें उसे मानना है। तो मैं जैसा कह रहा हूँ आपको मानना है और मेरे साथ आपको जोर जोर से रीड करते हुए इस लेक्चर को देखना है। चलिए समझते हैं दोस्तों, एग्री मतलब जो डेवलपमेंट है ना, महाराष्ट्र इतना डेवलपमेंट क्यों है सर, इतना डेवलप कैसे है सर, बताओ ना सर। तो ये चैप्टर हमें वो सिखा रहा है। और उसके साथ दोस्तों आज हम महाराष्ट्र के एग्रीकल्चर सेक्टर को देखेंगे और बाकी लेक्चर्स में फिर हम दूसरे सेक्टर्स को देखेंगे, जैसे इंडस्ट्री सेक्टर हो गया, हॉस्पिटल सेक्टर हो गया, हॉस्पिटैलिटी वाला, फिर एजुकेशन सेक्टर हो गया, ये सब हम आगे देखेंगे। फिलहाल ये लेक्चर में दोस्तों, ये लेक्चर में हम एग्रीकल्चर सेक्टर के बारे में जानेंगे। अब आपको भी पता है दोस्तों, एग्रीकल्चर ना ही सिर्फ महाराष्ट्र बल्कि अगर हम पूरे इंडिया की बात करें तो एग्रीकल्चर बहुत ज्यादा रोल प्ले करता है। आपको भी पता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब लोग काम कर रहे हैं उनको खाने को कुछ मिलेगा नहीं तो वो काम कैसे करेंगे, है ना। और खाने को कैसे मिलेगा अगर आपके नेशन में एग्रीकल्चर हो रही है, आपके नेशन में फार्मिंग हो रही है, है ना, तो ये जो फार्मर्स है उनके वजह से हम एक अच्छी लाइफस्टाइल जी पा रहे हैं, है ना। आप कहते हो कि नहीं, एकदम सही कह रहा हूँ ना। अब किसी के बच्चे जो होंगे, उनके जो पेरेंट्स होंगे वो फार्मर होंगे, तो कितनी बड़ी बात है, उनके वजह से मतलब पूरे एरिया का डेवलप्ड हो रहा है, लोग एकदम खुशी से रह पा रहे हैं। इसलिए तो हमारे देश में फार्मर्स की इतनी रिस्पेक्ट है, है कि नहीं? बिल्कुल, है ना। चलिए, agriculture sector plays a very important role for the development of the Maharashtra state. ठीक है, ऐसा आपको लिखना है। अगर एग्जाम में आ गया ना एग्रीकल्चर सेक्टर के बारे में बताओ, तो पहले तो ये लिखना है कि एग्रीकल्चर सेक्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया महाराष्ट्र के डेवलपमेंट में। फिर आपको ये लिखना है ना ही सिर्फ महाराष्ट्र के डेवलपमेंट में बट इनफैक्ट पूरे वर्ल्ड एग्रीकल्चर सेक्टर को बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान देता है, बहुत इंपॉर्टेंट समझ के इस सेक्टर पे वर्क करता है। ये आपको अपने सिंपल इंग्लिश में लिखना है। जो चेकर होगा ना भाई साहब, पहले ही इंप्रेस हो जाएगा। ऐसा आंसर बिल्टअप करो यार, उसको पहले हिंदी में सोचो। अब मैंने जो बोला ना वो आपकी ड्यूटी है, आपको इंग्लिश में लिखना है और मुझे सेंड करना है इंस्टाग्राम पे, मैं चेक करूंगा। चलिए मैं आपके लिए चेक करूंगा, उसको रेक्टिफाई करके दूंगा, उसको सिंपल इंग्लिश में वापस लिख के दूंगा। आपकी ड्यूटी, आप करते हो कि नहीं, चलिए मैं देखूंगा। चलिए अब दोस्तों एग्रीकल्चर सेक्टर जो है महाराष्ट्र में इतना रोल प्ले कर रहा है, लेकिन कुछ कठिनाइयां हैं वो हमें समझनी है। ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। दस पॉइंट है, बहुत ईजी है, बहुत। मेरे साथ आपको इसको याद कर लेना है। लेक्चर एंड हुआ, सेल्फ स्टडी करनी है, इसको याद कर लेना है मेरे साथ ही साथ। अब दोस्तों देखिए, हम इसको चेंज नहीं कर सकते, ये फैक्ट्स है, लेकिन ये दस पॉइंट में से हम एट या सिक्स एटलीस्ट इतना तो याद कर सकते हैं ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। Decrease in average size of land. आपको भी पता है फार्मर्स जो है दिन भर दिन बढ़ते जा रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है, दिन भर दिन मेहनत कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन जब वो फार्मिंग कर रहे हैं ना, उनको लैंड जो है वो बहुत कम मिल रही है। बच्चा कह रहा है सर महाराष्ट्र तो इतना बड़ा है, बाकी की लैंड कहाँ गई? अरे बाकी जगह कहीं स्कूल बन रहा है, कहीं इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो रहा है, कुछ लैंड ऐसी है जहाँ पे दोस्तों फार्मिंग नहीं की जा सकती और वहाँ पे बिल्डिंग आ गई है, या ऐसे कुछ भी कितना डेवलप हो रहा है आपको पता है ना दोस्तों। अब वैसे ही वही सब बातें याद रखते हुए यहाँ पे जो है ना फार्मिंग जो है दोस्तों थोड़ी सी कम होते जा रही है। ये इसका पहला क्या है दोस्तों, प्रॉब्लम है। लिख सकते हो ना, decrease in average size of land.
And it causes low, it causes what, it causes low farm farm productivity. मतलब यहाँ पे लैंड बहुत कम है, इसकी वजह से जो फार्मिंग है वो भी कम हो रही है। अपने इंग्लिश में लिखो, सिंपल में, कोई बात नहीं। Increase in number of small and marginal farmers. देखो दोस्तों ये इसके एक प्रॉब्लम पता है क्या है कि ना फार्मर्स जो है ना बहुत बढ़ रहे हैं। बच्चा कह रहा सर ये तो अच्छी बात है, लेकिन ये लोग आपस में कॉम्पिटिटर तो है ना, कॉम्पिटिटर है कि नहीं? कॉम्पिटिशन देखो कहीं ना कहीं तो आ ही जाता है। बस फार्मिंग में भी कंपटीशन है, बिल्कुल यार कैसे नहीं है, फार्मिंग तो कितना बड़ा सेक्टर है, इसमें तो कंपटीशन तो हो गई, ऑब्वियस सा बात है। तो ये इसका एक प्रॉब्लम है। Excessive use of chemicals and pesticides. अब आपको भी पता है दोस्तों जो फार्मिंग करते फार्मर्स वो लोग क्या करते हैं, उनके प्रोडक्ट को अच्छा बनाने के लिए ना केमिकल्स यूज करते कुछ फार्मर्स, है ना, पेस्टिसाइड्स यूज करते जो कि बहुत ही हानिकारक होते हैं। वो उनके जो एनवायरनमेंट है उसको भी डिस्टर्ब करता है, जो डाल रहा है, जो पेस्टिसाइड डाल रहा है, अगर उसके बॉडी पे भी आ जाए, वो केमिकल है ना यार, तो उसकी बॉडी को भी हार्म हो रहा है। तो मतलब देखो कितना डिसएडवांटेज भी है, तो इसलिए इसका एक जनरल प्रॉब्लम है। फिर दोस्तों पुअर एग्रीकल्चर इनडेप्टनेस, यानी कि दोस्तों देखिए पहले इस पे ध्यान देते हैं, फोर्थ पॉइंट हमने ध्यान नहीं दिया था। एग्रीकल्चर इनडेप्टनेस यानी कि दोस्तों एग्रीकल्चर सेक्टर्स वाले ना लोन ले लेते हैं, जो फार्मर्स है बेचारे लोन ले पा रहे लेकिन उसको रिपे नहीं कर पा रहे, तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। और फिर जब फार्मर्स रिपे नहीं करेंगे लोन तो फिर उनको बाकी जो फार्मर्स है उनको लोन कैसे मिलेगा, है ना। जो बैंक वाला उनके दिमाग में आएगा अरे यार ये भी फार्मर है, इससे पहले भी हमने तीन फार्मर को दिया था, उसने लोन रिपे नहीं करा, क्या पता ये जो फार्मर है अंकल हमारे प्यारे से, ये हमें पैसे ना दे, रिपे ना दे, यार बैंक तो अपना फायदा देखेगा ना। तो agriculture indebtedness, poor implementation of land reforms, मतलब आपको पता ही है। देखिए दोस्तों हमारी जो गवर्नमेंट है ना दिन भर हमारे लिए काम करती है, हमारे लिए मेहनत करती है, हमारे लिए लॉज बनाती है। अब ऐसे ही दोस्तों लैंड रिफॉर्म्स भी आते हैं। लैंड रिफॉर्म्स सर यानी कि लैंड के लिए लॉज आते हैं कि आपको लैंड जो है आपकी, ज़मीन जो है आपकी, उसका ध्यान कैसे रखना है। तो इसलिए अगर लॉज आ रहे तो आपको मेक श्योर करना है फॉलो करो। और कभी कभार ना दोस्तों कुछ ऐसे लॉज आ जाते हैं जो फार्मर्स फॉलो नहीं कर पा रहे, तो ये एक प्रॉब्लम है। ड्राई लैंड लेस फैसिलिटी, अब आपको भी पता है कि ऐसी लैंड है जहाँ पे दोस्तों फार्मिंग की नहीं जा सकती, तो ये एग्रीकल्चर सेक्टर में कैसे रोल प्ले करेगी, नुकसान की बात है ना। उसके बाद दोस्तों लेस फैसिलिटीज, अब कुछ ऐसे फार्मर्स है बेचारे मेहनत तो बहुत करते हैं लेकिन फाइनेंशियल कंडीशन के कारण उनके पास एक अच्छी फैसिलिटी नहीं है, तो उतना अच्छा आउटपुट नहीं आएगा ना, तो ये भी एक है प्रॉब्लम, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है ये तो। उसके बाद दोस्तों देखिए लैक ऑफ कैपिटल। अब सर आप ही बताओ, आप ही मेरे बच्चे हो, आप ही बताओ मुझे, ड्राई लैंड है, आपके पास अच्छी फैसिलिटीज नहीं है, ये फैसिलिटीज एक अच्छी लैंड आएगी कैसे? सर ये तो ऑब्वियस सी बात है, कैपिटल के थ्रू, पैसे के थ्रू, आपने पैसे दिए, आपने लैंड खरीदा, आपने उस पर फार्मिंग की, लेकिन भाई मेरे मेरे पास तो पैसे ही नहीं है ना खरीदने के लिए, तो ये भी क्या है, प्रॉब्लम है, lack of capital.
लैक ऑफ मार्केटिंग फैसिलिटी। अब आपको भी पता है दोस्तों, आपका एग्रीकल्चर सेक्टर एक फार्मर है, उसने बहुत मेहनत की, उसने बहुत अच्छे क्रॉप्स उगाए, मतलब इतने टेस्टी कि आप पूछो मत, ठीक है। मतलब समझ लो एक फार्मर है कितना मेहनत कर रहा है, उसने इतना अच्छा काम किया है और क्लाइमेट ने भी उसका बहुत साथ दिया वो बेचारे का, और उसने इतना अच्छा फार्मिंग किया रहेगा उस साल कि आप पूछो मत कि वो लाखों रुपए कमा सके। लेकिन जो हमारे फार्मर है, आपको भी पता है यार, उन्हें मार्केटिंग आती है क्या? मार्केटिंग आप समझ रहे हो सर, मार्केटिंग यानी कि एडवर्टाइज करना। अरे जो हमारे फार्मर थे उन्हें फार्मिंग में तो वो एकदम किंग थे, लेकिन क्या उनके पास मार्केटिंग का नॉलेज होगा, ये ज़रूरी है क्या? हाँ, हो सकता है मैं ऐसे डिनाई नहीं करता हूँ, लेकिन आपको भी पता है दोस्तों, जो फार्मर्स होते हैं हमारे, उनकी एजुकेशन थोड़ी सी कम है ऐसा माना जाता है, हमारे पुराने ज़माने से ऐसा देखा आ रहा है, लेकिन ये अब नहीं है। खैर आपको भी पता है आजकल के फार्मर्स पढ़े लिखे भी होते हैं और एकदम टैलेंटेड होते हैं, कुछ दूसरी फील्ड में होते हैं, लेकिन वो फिर भी फार्मिंग करना चाहते हैं, है ना, तो ये बहुत बड़ी बात है। लेकिन दोस्तों हम ऐसा हमें सुना है, और ज़्यादातर जो रेशियो है जो फार्मर्स है उनकी एजुकेशन थोड़ी सी कम है, थोड़ी सी, तो इसके लिए दोस्तों उनके पास मार्केटिंग वाली स्किल्स ना किसी के पास होती है तो ज़्यादातर ऐसा पाया गया है कि नहीं होती है। फिर दोस्तों उनके पास ना इतने अच्छे कॉन्टैक्ट्स नहीं होते जिनसे ना उन्हें जो फार्मिंग की है ना उनसे उनका बहुत अच्छा सेल हुआ, उन्होंने बहुत पैसे कमाए। ये बहुत ही रेयर केस होता है, आपको भी पता है यार, आप भी न्यूज़ वगैरह देखते हो ना, हमें भी एक जनरल आइडिया तो है ही फार्मिंग के बारे में। उसके बाद दोस्तों नाइन्थ पॉइंट पे चलते हैं, क्लाइमेट चेंजेस आपको भी पता है यार, अब ग्लोबल वार्मिंग इतनी हो रही है, इतना पॉल्यूशन है, जिसके कारण सिटीज़ अर्बन एरियाज में जो है दोस्तों आपको भी पता है वहाँ पे ना फार्मिंग करना बहुत मुश्किल है, ऑब्वियस सी बात है ना। तो ये एक बहुत बड़ा सा दिक्कत है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, कभी बारिश का वेट करें तो बारिश आ नहीं रही है, हम क्रॉप कैसे उगाएंगे। उसके बाद इम्प्रॉपर रूरल प्लान्स, रूरल यानी कि दोस्तों एक ऐसा एरिया जो डेवलप नहीं है, डेवलपिंग स्टेज में भी नहीं है, वो एक विलेज वाला वर्ड बोलते हैं ना, रूरल एरिया। अब दोस्तों सोचो सर रूरल एरिया है, गवर्नमेंट आती है या कुछ लोग आते हैं कहते हैं हम आपके ये एरिया को डेवलप कर देंगे, आपके ये एरिया को डेवलप कर देंगे, कर ही नहीं रहे तो डेवलप नहीं हो रहा, तो सर फार्मिंग कैसे होगी, हमारे पास लैंड नहीं है करने को, लैंड है तो उसकी कुछ पहले साफ सफाई करनी होगी, लेकिन सर हमारे पास तो इतने पैसे नहीं है, एटलीस्ट वो साफ करके दे दो। कोई करेगा तभी तो आप कर पाओगे फार्मिंग। तो देखा कितने सारी प्रॉब्लम्स, इतनी सारी प्रॉब्लम्स जो है हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर में है। अब क्वेश्चन बिल्कुल एग्जाम में आ सकता है, general problems in agriculture sector for four marks. अब आपको चार मार्क लिए आएगा ज्यादा से ज्यादा, तो दस पॉइंट है, कोई भी छोटे छोटे इजी एकदम आप अपने मन से भी लिख सकते हो ये आंसर को, लेकिन मन से अच्छा इसमें ट्राई करो ना यार, सीधा आंसर जाके प्रिंट कर देना, पूरे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों अब हमने प्रॉब्लम्स के बारे में तो जाना, पर क्या हमारे गवर्नमेंट ने सर उनके लिए कुछ किया कि नहीं? बिल्कुल किया है। आओ समझते हैं, सेवन पॉइंट्स है टोटल, आसान है, बिल्कुल टेंशन ना लो, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ सकता है।
तो आज हम दो क्वेश्चन सीखे, एक तो मेजर्स प्रॉब्लम क्या है और एक ही है, दोनों में से कोई एग्जाम में आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है, कोई हाँ चांस है, चांस है। आगे भी आंसर्स आएंगे वो भी हम सीखेंगे, एग्जाम में आ सकता है कि नहीं, तो आपको उस पर जोर डालना है, उसको समझना है, पढ़ के लेना है, याद करके लेना है। चलिए फाइव मिनट्स में इस मैक्सिमम फाइव मिनट्स लूंगा आपका, इस कंसेप्ट को भी समझते हैं। चलिए distribution of quality seeds at reasonable price. अब गवर्नमेंट जो है हमारी, वो उनने देखा यार एग्रीकल्चर सेक्टर हम चाहते हैं कि इंप्रूव हो, लेकिन हमारे जो फार्मर्स है बेचारे, इनके पास अच्छी फैसिलिटीज़ नहीं है, तो क्यों ना मैं इनको अच्छे सीड्स दूं, बाहर से मंगा के दूंगा, बाहर के नेशन से मंगा के दूंगा इनको सीड्स, हाँ, लेकिन ज़्यादा प्राइस भी चार्ज नहीं करूंगा, जो ज़्यादा प्राइस होगा ना वो गवर्नमेंट तुम्हारे लिए ला के देगी। तो गवर्नमेंट ने एक रोल अपनी तरह से मदद करने की कोशिश करी। उसके बाद increase in number of fertilizers, pesticides distribution. अब आपको भी पता है कुछ फार्मर्स है ना, वो अपने हाथों से हैंडमेड केमिकल्स या फर्टिलाइजर्स ट्राई करते थे बनाने का। अब उनके पास इतनी अच्छी टेक्नोलॉजी नहीं होगी, उनने जो अपने पास पास्ट एक्सपीरियंस है, पास्ट नॉलेज है, उसके हिसाब से वो लोग काम करते थे। लेकिन गवर्नमेंट ने ना अब दोस्तों स्टडी की, इनके लिए अच्छे केमिकल्स बनाए, अच्छे पेस्टिसाइड्स बनाए, एक अच्छा उनको एक मास्क वगैरह दिया, एक अच्छी फैसिलिटी दी, सो that ये जब काम करेंगे तो इनको नुकसान ना हो। ठीक है, आसान है। डेवलपमेंट ऑफ इरिगेशन फैसिलिटीज। अब आपको भी पता है फार्मिंग में इरिगेशन फैसिलिटी बहुत जरूरी है, उसके बिना तो काम ही कैसे होगा फार्मिंग वाला। आपके पास अच्छी होगी उतना अच्छा फसल उगेगा, उतना अच्छा क्रॉप उगेगी, है ना। तो गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से पूरी मेहनत करी है इस चीज में। फाइनेंशियल असिस्टेंस, अब देखो यार, अगर कोई फार्मर है बेचारा, कोई फार्मिंग, कोई बच्चा है वो फार्मिंग करना चाहता है, बड़ा बच्चा मतलब कि अच्छा खासा नॉलेज है उसके पास, वो जाएगा गवर्नमेंट के पास, गवर्नमेंट को बोलेगा अंकल, ओ गवर्नमेंट अंकल मेरे को लैंड खरीद के दे दो, मैं फार्मिंग करना चाहता हूँ। अगर गवर्नमेंट को आपके प्लान में अच्छा लगेगा, हाँ ये बच्चा कर सकता है, तो वो आपको फाइनेंशियल हेल्प करेंगे। Creating awareness about agriculture aware, हाँ मतलब समझ लो, आओ समझते। क्रिएटिंग अवेयरनेस मतलब कि दोस्तों क्या मतलब, ये देखिए यार, फार्मिंग जो है, जो फार्मर्स है हमारे, उनके पास कुछ सीड्स का कुछ आइडिया नहीं होगा प्रॉपर, वो मतलब वो फार्म तो कर रहे होंगे, उसको क्रॉपिंग तो कर रहे होंगे, लेकिन उनको पता नहीं है कि इसका नुकसान क्या है, इससे कुछ नुकसान हो सकता है कि नहीं उनके बॉडी पे, उनको क्या पता यार, वो तो बेचारे खाने के लिए कुछ पैसे कमाए इसलिए फार्मिंग करते हैं, उनके पास क्योंकि बाकी कोई नॉलेज नहीं है। अब उनके पास ये उस चीज़ का पूरा नॉलेज हो, इसका ज़रूरी तो है नहीं ना। तो गवर्नमेंट जो है क्या करते हैं, अवेयरनेस क्रिएट करती है। अवेयरनेस यानी कि उनको बताती है, अरे तुम ये काम कर रहे हो ना, इसको ऐसे मत करो, इसके पीछे रीजंस बताते हैं, उनको सिखाते हैं, कुछ नया टेक्नोलॉजी देते हैं उनको, तो अवेयरनेस क्रिएट कर रहे हैं, उनको बता रहे हैं क्या नुकसान हो सकता है पर क्या फायदा हो सकता है, उनको नॉलेज दे रहे हैं। Agricultural pumps and electricity on demand. अब मुझे आप ही बताओ दोस्तों, इलेक्ट्रिसिटी के बिना फार्मिंग करना कितना मुश्किल हो सकता है, हो सकता है कि नहीं? ट्रैक्टर्स वगैरह लगते हैं, बाकी कुछ मशीन्स वगैरह आती है, वो कितना इंपॉर्टेंट है, और कैसे मशीन्स होती है जो इलेक्ट्रिसिटी पे चलती है। और ये जो एग्रीकल्चर पंप्स है ना दोस्तों, ये पानी वाला पंप हो गया, हाँ ये उसकी बात कर रहे हैं, या फिर कोई भी दूसरा मशीन वगैरह हो, तो गवर्नमेंट ने उनको लाकर दी है एज, एज अ हेल्प कि भाई हमारी यहाँ पे देखो ना यार, हमने प्रॉब्लम्स पे, एक मिनट दोस्तों, हमने यहाँ पे इतने सारे प्रॉब्लम्स को देखा, ये प्रॉब्लम को इग्नोर थोड़ी करेंगे, सॉल्व करना पड़ेगा ना, और हम आम आदमी तो सॉल्व नहीं कर सकते, एक अच्छा पोजीशन होना चाहिए। तो गवर्नमेंट आगे आई और सॉल्व करने की कोशिश हमेशा करती आ रही है। तो वैसे मुझे पता है क्या ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों देखिए अब गवर्नमेंट की यहाँ पे तारीफ हो रही है और वो भी किसकी, महाराष्ट्र गवर्नमेंट की ना, तो ये क्वेश्चन आ सकता है। आप महाराष्ट्र के बोर्ड के स्टूडेंट हो, वो आपसे अपनी बुराई क्यों सुनना चाहेंगे, वो आपसे अपनी तारीफ ही सुनना चाहेंगे ना। तो ये क्या है, ये तारीफ वाला आंसर है, तो ये तो एकदम आपके टिप पे याद होना चाहिए, ठीक है। चलिए सातवां point, setting up of agricultural produce marketing. क्या लिखा है दोस्तों, setting up of agriculture produce marketing committees, APMC। ये लोग क्या करते हैं दोस्तों, हमारी जो गवर्नमेंट है महाराष्ट्र की, हमारी जो पूरी इंडिया की गवर्नमेंट है, इनने ना एक ऐसे कमेटी बनाई है, कुछ लोगों की कमेटी बनाई है जो बहुत ही टैलेंटेड लोग हैं, अच्छा खासा उनके पास एग्रीकल्चर फील्ड में नॉलेज है। ये लोग ने क्या करा, एक कमेटी बनाई, एक ग्रुप बनाया। अब ये जो कमेटी है दोस्तों, ये फार्मर्स जो है हमारे, या फिर जो अपकमिंग फार्मर्स है, जो एस्पिरेंट्स है फार्म, उनको फार्मिंग करनी है, इनको क्या करते हैं दोस्तों, इनके लिए ट्रेनिंग सेंटर बनाया गया है, इनके लिए इनको गाइडेंस देते हैं। इनके लिए क्या किया दोस्तों, इनके लिए पैकिंग फैसिलिटीज लाई है, मतलब इनने फार्मिंग तो कर ली, अब वो जो प्रोडक्ट है, ये जो कमेटी है उसको पैक करके भी देती है, तो ये फैसिलिटीज इनने प्रोवाइड करना स्टार्ट कर दिया है। किसने, किसने बताओ, एपीएमसी ने, ठीक है, एकदम क्लियर। तो दोस्तों इसी के साथ हमने मेजर्स अंडरटेकन बाय गवर्नमेंट को भी समझा, हम एग्रीकल्चर सेक्टर को भी समझा। अब जो अगले सेक्टर से ना, वो दोस्तों हम सीखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। अब इसी के साथ हमने यहाँ पे लेसन नंबर फोर के फर्स्ट लेक्चर को एंड करते हुए अच्छे से समझा, एग्रीकल्चर सेक्टर को समझा ना एकदम भाई, मजा आ गया ना एकदम बढ़िया से। अरे बच्चा तो सो गया, अरे उठ मेरे भाई, हाँ समझता हूँ थोड़ा सा बोरिंग आपको लगा होगा, लगा क्या बोरिंग, एक बार कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है, क्योंकि यार ये कैसा नहीं है, फैक्ट्स हम इसको चेंज नहीं कर सकते, तो मैं भी आउट ऑफ द बॉक्स जाके आपको नहीं सिखा सकता, सिर्फ और सिर्फ ये चैप्टर के लिए टेंशन मत लो, ठीक है। तो चलो फिर दोस्तों इस लेक्चर को हम यहाँ पे एंड करते हैं। जैसे लेक्चर आपका फिनिश हुआ, आपको सेल्फ स्टडी करनी है, आपने पहले नहीं करा कोई बात नहीं, ये लेसन को आपको टाइम टू टाइम ध्यान देना है, वरना आपका नुकसान हो सकता है, है ना। करोगे कि नहीं मेहनत? बिल्कुल। चलिए, और बाकी ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हो, ठीक है। चलो फिर दोस्तों इस लेक्चर को अपन यहाँ पे एंड करते हैं। अच्छे से पढ़ाई करो, मजे करो, खेलो, लेकिन पढ़ाई भी साथ साथ होनी रहनी चाहिए, ठीक है। तो चलो फिर चलता हूँ, मिलता हूँ आप सभी से अगले लेक्चर में।